आज आपके 11 की 1st class है और जैसे कि हम classes को कैसे करेंगे नहीं करेंगे मैं कुछ आपको बता दू subject wise आपके पास basically ना 5 subject होंगे और एक additional अगर किसी के school में है तो ठीक नहीं तो basically 5 subject ही है कौन-कौन से subject से यह ध्यान रखना है आपको एक है आपका सबसे पहले मैं बात कुरू अकाउंट टेंसी की एक accounts है commerce class के अंदर एक आपके पास business study है business study के बाद आपके पास English है English के बाद आपके पास economics है जिसे हम eco भी बोलते हैं और final आपके पास maths है math है तो अब आपके mind में question हो सकता है के sir हमें क्या है हमारे पास तो देखो यह subject हर किसी बच्चे को मिलेगा commerce वाले section में और जिन बच्चों का प्राइवेट में स्कूल में classes स्टार्ट होगे उनको पता भी होगा मैं basically बताना चाहता हूँ के इन सारे subjects के लिए अभी आपको book buy कौन कौन सा करना है जिन बच्चे को confidence है definitely वो तो buy करेंगे ही जिनको confidence नहीं है उनके लिए मैं कुछ assignment notes दूँगा कुछ को लगता है के भाई हम result के बाद साइद mind change हो जाए अभी investment नहीं करेंगे तो उनके लिए मैं कुछ इस तरीके से provision करूँ हूँ है बाकी book जिन बच्चे को confidence है वो book ले ले accounts की जो लेनी है आपको वो है T.S. Grebal बिजनस study की अभी book buy मत करना business study के बहुत सारे writer है अभी buy नहीं करना इसके अंदर आपका R.K. सिंगला है इसके अंदर आपका सुभास दे है N.C.R.T. बहुत सारे तो जो school वाले आपको prefer करेंगे न वही buy करना है ठीक है ना बाकी accountancy का पूरे डेली के अंदर एक book चलता है T.S. Grebal हाँ लेकिन जो K.V. में बच्चे है कुछ school के अंदर आपका D के गोए लगवाते हैं तो आप एक बार confirm कर लेना कि मैं book consultant है बाकी T.S. Grebal best है इंगलिस के लिए आपका N.C.R.T. economics के लिए आपके अलग-अलग writer के book आती है अगेर मैं बोलू हूँ economics के book को भी बाई मत करना जैसे कि economics के लिए आपका T.R.G.N. है संदीप गर्ग है अलग-अलग writer के book है तो book नहीं बाई करना हो और math के लिए आपको N.C.R.T. इंसके book बाई कर सकती हो English और mathematics के लिए N.C.R.T. लेकिन mathematics में कुछ बच्चों को confusion है अब आपको दो तरीके के mathematics इस साल से आ गए है एक applied math और एक mean math जिन बच्चे को future में जाके math sonners या economics sonners करना है वो तो main math ले बागी सभी बच्चे applied math ले सकते हैं बहुत आसान है applied math तो वो रोहित सर आएंगे तो आपको सारे detail देंगे मैं accountancy की बात करूँगा आज स्रिफ आपके सामने क्योंकि आज first class है तो थोड़ा बहुत हम जान लेके हम किस तरीके सा पढ़ेंगे देखे अकाउंट्स के अंदर जो T.S. Greval की book है आपके दो term में exam divided होगा एक आपका होगा first term जिसे essay one भी बोलते हुआ semester one एक होगा आपका final तो अलग-अलग नाम से दो बार exam होगे आपके private school का क्या scenario रहेगा कि आपके weekly test, internal marks और KV student के इनके उन marks का भी weightage एड़ किया जाता है बाकी दो ही बार exam होगे main, first term और final term first term में आपके कितने chapter आएंगे one, two, thirteen आप जब T.S.Grewal के book लोगे तो one, two, thirteen और नई book लेना है आपने last chapter इसके अंदर कौन सा होगा? BRS, bank अब अभी तो बताऊँगा तो ज़्यादा समझ में ने आएगा तो एक से तीरा तक आएगा final में कितने chapter आएंगे आपके? आपके पूरे chapter आएंगे one, two आपके book में वैसे 22 chapter हैं ये सारे chapter आएंगे कुछ book में 23 तक हो सकते हैं आपका जो first term का होगा वो weightage होगा आपका 25 marks और final term का होगा आपका 65 marks ठीक है ना? बाकी आपका practical होगा project होगा आपके school में ही जैसे कि आपने 10 ते में तो दिया होगा project होगे आपके 10 marks के तो इस तरीके से आपका पादा कुछ exam होगा तो एक से 13 chapter जो है इसमें कुछ theory भी है कुछ practical भी है बाकी अकाउंटेंसी के अंदर maximum chapter आपके practical है और आपका ये अकाउंटेंसी एकदम core subject है मतलब जिससे आपके एक पहचान बनती है कि अगर commerce लिया है तो इस बच्चे को तो accounts आता होगा जैसे अगर किसी ने arts लिया है तो इस बच्चे को history political आता होगा science लिया है तो इस बच्चे को chemistry biology आता होगा तो same commerce लिया है तो accountancy आता होगा तो आपका एक तरीके से ये base है बिलकुल तो ये पूरा scenario रहेगा हम first chapter से basic से start करेंगे पहले हमारा first term का target रहेगा और आप सभी का school जैसे की सुनने में देखो news वगेरे तो बहुत सारी आ रही है फिर भी लगबग एक अंदाजा लगाया जा रहा है कि जुलाई से start होंगे आपके school या June end से जुलाई से start होंगे और आपके school के timing को extend कर दिया जाएगा और timing को जब extend किया जाएगा तो उसके अंदर आपका syllabus बहुत जल्दी-जल्दी करवा दिया जाएगा और exam आपका September end में हो जाएगा ये अंदाजा लगाया जा रहा है तो हम क्यों न अभी से starting करें पढ़के चलें तो आप सभी बच्चों को बस एक छोटी सी जानकारी है आप सभी एक कैसे start करेंगे मेरे साथ जब accountancy पढ़ोगे तो एक बिल्कुल new register होना चीए pen दो से तीन color का use करें black pen, red pen और blue pen notes अच्छे से बनाना है साथ के साथ और daily revise करके चलना है हमें ठीक है न उसमें कोई ऐसा नहीं होना चीए कि इसको revision हम बाद में करेंगे तो चलिए हम आज का जो first topic है कुछ basic accounts की definition उससे start करेंगे कि accounting की definition कहां से है और कुछ एक दो दिन आप हो सकता है में भी theory पढ़ेंगे उसके बाद हम अच्छे से start करेंगे ठीक है तो आज first class है तो हम start करने जा रहे हैं accounts की definition से ठीक है तो एक बार इसको note करना है जिन बच्चों को वो note कर लिजिए तो चलिए start करते हैं तो आज जो हम start करने जा रहे हैं वो start करेंगे हम accounts की definition से आपके exam में ये question जो है definition में से कुछ भी points पूँछा जा सकता है जैसे कि आपका multi choice based question होता है तो कुछ भी आपका concept आ सकता है मैंने यहाँ पे कुछ आपका theory लिखा हुआ है आप इस theory के मत देखो अभी बिल्कुल भी ने देखना ये गलत लिखा हुआ है सारा ये अभी आपने देखना ही नहीं है बिल्कुल भी अभी जब मैं बोलूँगा तब देखना है पहले मैं छोटी सी बात करूँगा सबसे पहले मैं एक word लिखना चाहता हूँ यहाँ पे इसका meaning बताइएगा जो word मैं लिखना इसका meaning बताइएगा बस word है accounting is the art of recording अभी इस definition को नहीं देखिए मैं यहाँ पे आपको सारी बाते बताऊँगा accounting is the art of recording सबसे पहले accounting का meaning नहीं पूछता मैं आपसे recording का meaning नहीं पूछता इसमें से आप सभी को एक meaning तो confirm पता है art चलिए art का meaning बताइए sir art का meaning एक तो आपके पास जो humanity के student है वो arts होता है art का meaning color तो मैंने art का meaning का मतलब हिंदी translation नहीं पूछ रहा मैं आपसे मैं आपसे जानना चाहता हूँ art है क्या एक example से बताइए फटा फट quickly सोचिए अपने mind में के भाई art होता क्या है art means color मैं हिंदी थोड़ी पूछ रहा हूँ तो मैं भी ढूंड लूँगा dictionary से art का मतलब क्या है क्या example दीजी आपको एकजामपल चलिए एकजामपल सोच लिया चलिए अब मैं आपसे कुछ questions पूछूँगा आप simple simple जवाब देना सचिन तंदूलकर जो सचिन तंदूलकर है उसको आप क्यों जानते हो और ऐसा क्या काबलियत है उसके सचिन तंदूलकर को बेटिंग करना आता है और वह सबसे बेच्ट pastor मैंद आप सभी देखने हो क्या आप में से भी किसी को भी बेटिंग करना आता है बिल्कुल हाँ हर किसी को बेटिंग करना आता है हर कोई कोई cricket लागी कर्केट है लेकिन art उसी के अंदर है जो औरों की तुलना में कोई अच्छे तरीके से खेलता है तो art of art का मतलब है एक ऐसा कला जो सब तो करते हैं लेकिन उन सब में से मैं कुछ बहतर कर सकूँगा तो बोला जाएगा उसमें मेरे अंदर क्या है? आर्ट है जैसे सचीन तेंडूल के अंदर betting cards है अब इसके बाद मैं पूछ हूँ आपसे चलो आपका रितिक रोशन रितिक रोशन में आप सीधा ही आपका बताईए किस चीज का art है? बिल्कुल सही जवाब dancing का तो dance तो आप भी कर सकते हैं अभी DJ चला दे आप नाचने लगोगे तो नाचना और एक professional तरीके से काम करना एक अच्छे तरीके से unique तरीके से काम करना सबसे अच्छा काम करना हटके ये क्या होगा? art सेम ऐसे मैं आपसे कहता हूँ आप running में जाओगे तो कोई ना कोई बच्चा running में सबसे first आ जाएगा आपके class में भी ऐसा होगा ये बच्चा बहुत तेज दोड़ता आपका friend जो होगा बोलोगा इसकी running बहुत fast है तो उसके पास भी art है उसके पास किस चीज का art है उसके पास running का art है सेम ऐसे अगर मैं बात करूँ तो मान लो किसी के पास singing सोनू निगम की बात करते हैं बताइए उसके पास किसी का art है singing का यानि art का मतलब है कि वो काम जो की हर कोई कर तो सकता है लेकिन हम उसको कुछ बहतर तरीके से करे तो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे अंदर तो इस काम को करने की specialty है यानि मेरे पास art है तो देखें लिखा गया accounting is art accounting art of recording सबसे पहले recording का कुछ मैं meaning बता दू हाँ recording का मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि आब आज record कर रहे है recording का मतलब यहाँ पे है लिखने से लिखना recording का मतलब है यहाँ पे लिखना ठीक है art का मतलब यहाँ पे क्या है color अब कला क्या होता है आपको पता है कला मतलब किसी काम को अच्छे से करने को कला बोलते हैं accounting क्या होता है minus plus करना minus plus करना ठीक है न minus plus मतलब जोड़ना घटाना इसी को तो आप account समझते हो मैं normal बोलता हूँ आपके area में जो कोई भी store हो provisional store हो आपने देखा होगा परचून की दुकान हो वहां पे जो दुकानदार होता है क्या वो commerce का student होता है क्या वो graduate होता है सोचो अपने मन में क्या वो 10th pass होता है क्या 12th तो each and every कुछ ना कुछ हमारा होता है उनका अपना qualification लेकिन जरूरी नहीं है कि सबने become ही किया हो सबने commerce ही पढ़ा हो तो उसकी totaling करने की अगर मैं बात करूं तो वो totaling कुछ कैसे करते हैं मैं आपको दिखाना चाहता हूं मैं कई बार गया हूं समान लेने तो उनके पास इस तरीके का कार्ड बोर्ड होता है और आप ध्यान से देखोगे तो उस कार्ड बोर्ड के उपर वो बहुत सारी पर्चियां लगा कर रखते हैं कार्ड बोर्ड पे बहुत सारी पर्चियां लगा कर रखेंगे यह बन गया हमारा कार्ड बोर्ड वो चिम्टा टाइप से लगा कर रखते और यहां बहुत सारा पेपर पड़ा होता है आपने कोई समान खरीदा प्रोविजनल स्टोर से समान जब खरीदा आपने क्या खरीदा होगा जनरली प्रोविजनल स्टोर में क्या क्या ले सकते हो सोचो, आप मिल्क ले सकते हो, आप राइस ले सकते हो आप आटा ले सकते हो, चीनी ले सकते हो, यही सारी चीज़े तो लोगे उससे आपने 10 समान खरीदा, वो फटा-फट क्या करेगा जैसे आटा है, उसने आटा लिखा और प्राइज लिखा चीनी लिखा और प्राइज लिखा आपका दाल लिखा और प्राइज लिखा और चालिस लिखती है इस तरीके से टोटल कर देता है वो एक सो चालिस आपने देखा गोर ये परची हटाया और आपको दे दिया ये लो जी एक सो चालिस रुपे लाओ कई बार तो उसकी राइटिंग ऐसी होती है तो मैं तो बड़ा हैरान होता हूँ कि उसने लिखा क्या है आधे रास्ते तो मैं सोसता सोसता आता हूँ कई बार घर पे कि भाई इसने लिखा क्या है राइटिंग कौन सी राइटिंग सी क्या है ऐसी कौन सी पढ़ाई करी है इसने तो मुझे वहाँ पर दिमाग लगाना पड़ता है कि भाई अच्छा चालिस रुपए, पचास रुपए, पचास चालिस का एक किलो चीनी दिया होगा पचास का एक किलो चावल जो मैं अंदाजा लगाँगा कि मेरे पास ये समान है तो ये लिखने की कला है वो भी लिख रहाएगा लेकिन मैं एक अगर मॉल में जाओ या कहीं अच्छे दुकानदार के पास जाओ तो वो प्रॉपर तरीके से मुझे बिल देगा बिल तो आपने देखा ही होगा मुबाइल फोन लो, कुछ भी लो, आपको तो बिल मिलता है बिल किस तरीके से देगा वो प्रॉपर तरीके से उनका प्रिंटिड होता है प्रिंटिड क्या होता है आपका क्वांटिटी है ना, देखा होगा रुपीज, यहाँ पे लिखा होता है पर्टिकुलर कई बार आपका transaction भी लिखा होता है particular और particular में आपने अगर दाल खरीदा तो यहां लिखा होगा दाल आपने कितने एक kilo खरीदा है यहाँ पर rate का भी column होता है कितने का यहाँ rate का बना देते हैं 10 रुपे kilo यहाँ 10 रुपे तो नहीं है आज का ठाइम पर 50 तो कितने होगे 50 आपने आटा खरीदा तो वहाँ पर पर आटा मैं हिंदी में लिख रहा हूँ समझाने के लिए आपको इंग्लिस में लिखा रहेगा उसकी चिंता मत करो आटा को आटा भी बोलते हैं इंग्लिस में हम तो यहाँ पर मैंने लिखा टू केजी 25 रुपए का तो कितने होगे 50 रुपए मैंने चीनी खरीदा चीनी कितने 5 किलो कितने का 20 रुपए का 100 रुपए इस तरीके से प्रॉपर वो क्या करेगा आपको 200 रुपए का रुपीज उसके बाद प्लस GST हम GST की भी डिसकुशन करेंगे चिन्ता ना करें आप GST जो भी परसंटेज हमान लेते हैं के 5% है तो अपका 10 रुपएस लग गया इसके बाद यहाँ आपसे नाम भी पूछेगा जी नाम या मुबाइल नंबर आपका इसके बाद यहाँ दुकान का नाम फोन नंबर सब कुछ लिखा होगा उसके बाद यह बिल के पीछे ना एक कौपी भी लगी होगी जिसे कार्बन कौपी बोलेंगे फिर आपको यह बिल देगा वो और इसकी एक एंट्री कॉप कंप्यूटर में भी होगा और यह बिल देगा इसमें आपको सब कुछ साफ साफ समझ भाएगा तो क्या बताओ जो दुकांदर six pass है क्या वो ऐसा काम कर सकता है बिल्कुल कर सकता है जो fifth pass है या fifth fail है क्या वो ऐसा काम कर सकता है बिल्कुल कर सकता है क्या वो ऐसा काम कर सकता है इस design में, इस format में काम को कर सकता है, नहीं कर सकता, तो यही तो बेटे कला है यह, यही तो कला है, कला किस क्यों बोलेंगे बच्चे, क्योंकि जो काम हम औरों की तुलना में अलग तरीके से करें, उसी को तो कला बोलने जा रहे हैं हम, सभी पांचवी, छटी, साथवी, आटव से काम करते हैं, इस specific format को follow करते हैं, तो बोला जाएगा उसके पास, किस क्या है हमारा, आट है, तो इसको बोला गया, accounting is a art, आट मतलब समझ में है, इस format में करने को हम क्या बोला हमने, आट, accounting minus plus, देखो minus plus हो रहा है, recording, recording मतलब बताओ, क्या बोला मैंने, लिखना, तो एक sentence आ कि accounting is a art of recording, क्या बताइए, इस से आप agree करते हैं, कि accounting लिखते हैं, जो वो लिखना specific तरीके से, औरों के तुलना में अलग है, तो इसलिए मैं उसको क्या बोल सकता हूँ, accounting is a art of recording, चलिए मेरे साथ, दूसरे point के discussion करते हैं, Classifying and Summarize, Classifying and Summarize, अब बताइए सबसे पहले, आप सबको पताए, Classifying का मतलब क्या होता है और Summarize का मतलब क्या है, Classifying का मतलब होता है, चुन्ना, ध्यान से सुनेगा, इस से बहुत सारे concept clear होंगे, चुन्ना, Summarize का मतलब होता है, एक खटा करना, ठीक है, एक खटा करना, मैं आपको स्टोरी बताता हूँ, मैंने जो दुकांदर को देखा है, वो करते क्या है, उनके पास, मैंने जर्नली देखा है, या तो उनके पास कोई जार होगा, इस तरीके का जार, जार नहीं तो आपने एक ऐस इस तरीके का होता है की, और ये इस तरीके से होता है, चिंता मत करो, थोड़ी से डर्वाइंग खराब है मरी, ये लो बने गया, इस तरीके से होता है, और ये है मेरा दुकांदार, लाला जी, ये है लाला जी लाला जी लाला जी ने दुकान में कोई भी काम किया दिन भर में देखो क्या कर सकता है ग्रहा को समान बेच सकता है दिन भर में समान सप्लायर से खरीच सकता है कुछ अपने दुकान का खर्चा कर सकता है बिजली का बिल दे सकता है पानी का बिल दे सकते हैं तो जो भी ग्रहा को समान बेजता था उधार वगेरा इसके दुकान पे जो है लाइन लगी पड़ी है आप मुझे बताईए अगर इसके दुकान पे लाइन लगी हुई है ये क्या करे बेटे आप मुझे बताना ये क्या करे दुकान पे line है तो पहले ये बोले कि एक मिनट आप एक काम करिए आप 10 मिनट वेट करिए पहले मैं लिख लूँ आपको अपना आर्ट दिखा दू पहले में तब आपको समान दूँगा या समान फटा फट देके कभी तसली में काम किया जाए बिल्कुल सही, समान पहले दे दिया जाएं, फिर तसलिए में काम करेंगा अगर बोलेंगे आपको आठ दिखा हुआ तो कस्टुमर क्या बोलेंगे भाईया हमें ने देखना, तुम्हारा आठ हम दूसरे दुकान पे चले तो उसने क्या करा समान जो कस्ट Customers को दिया फटा फट एक परची था इसके अंदर क्या करता वो इस तरिके से फसा फसा के रखता जाता जो भी काम करता पूरे दिन में ये परची यहां पर फसा फसा के रखता जाता आप देखोंगे कई बार इतनी मोटी बंडल हो जाती है उनके पास परची लगी लगी ठीक है अब ये लाला जी क्या करता है सारा समान बेचने के बाद मैंने देखा रात को दस बजे में गया एक पर समान लेने मैंने बोला और लाला जी क्या हाल चाल लाला जी कहते हैं के जी बहुत बढ़िया, अभी थोड़ा डिस्टरब मत करो, मैंने क्या हुआ, कहते हैं कि अभी मैं अपना कुछ काम कर रहा हूँ, मैंने बोला बताओ, मैं करूँ, उसने बोला उसके पास मैंने देखा, मैं हैरान हुआ देखके इस बात को, उसके पास लाल किताबे थी, हमने तो स के अंदर sales लिख रहा है, एक किताब जिसके अंदर वो अपने क्या लिख रहा है, supplier को जो payment किया है, तो इस तरीके से किताबे थे और एक सेक्टरा, वो पर्चे निकालता, और देखता ये खर्चा है, चलो लिखो खर्चे के अंदर, फिर पर्चे निकालता, फिर कहता payment है, लिखो sales के अंदर, फिर पर्चे निकालता, कहता expense है, लिखो expense के अंदर, फिर पर्चे निकालता, कहता payment है, payment, ऐसे करते करते ये पर्चे खाली हो गई, पर्चे खाली हो गई, और वो पर्चे फैकता जाता, और यहाँ पर क्या करता गया, उसे लिखता गया, तो मैं बस बत करना अब देखो expense कितने हो गए तीन expense हो गए तो क्या expense इखटा हो गए हमारा हाँ जी बिल्कुल हो गया sales दो हो गए payment तीन हो गई तो क्या यह इखटा हो गया हो गया तो accounting क्या है लिखने की एक कला है लेकिन कैसे लिखोगे पहले classifying करोगे फिर summarize करोगे summarize का मतलब होता है accounts को इखटा करना आपने पूरे दिन भर में 10,000 रुपए का sale किया तो वो 10,000 रुपए का sales है कैसे पता चला एक ही वेक्ति को नहीं बेचा आपने इखटा कर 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 करा है वो तो आपने क्या करा है summarize क्लासिफाइंग आपसे मैं पूछता हूँ के भाई आप sales बताईए तो आप इसमें से ढून-ढून के निकाला है आपने इसी को क्या बोला गया क्लासिफाइंग तो दुबारा देखते हैं accounting is a art of recording classifying and summarizing चलिए समझ में आया हाँ जी हाँ बिल्कुल समझ में आ गया तीसरे पॉइंट पर चलते हैं आपको थियोरी नहीं पढ़ना है कि इसको ध्यान ने देना मैं जो बोल रहा हूं उन बातों को ध्यान दो और बिल्कु in the significant in the significant manner ये लो जी in the significant manner आप बस मुझे आप सब बिल्कुल पूरी EPFO की आपने तयारी कर ली हैं आप सब एकदम English बहुत अच्छे से आता है आपको मुझे तो जादा नहीं आता फिर भी मैं आपसे पूछना चाहता हूं आप बताइए significant का मतलब क्या है सर significant मतलब महतवपून फिर वही बात मैंने हिंदी थोड़ी ना पूछा है आप से आप significant का example दीजिए मुझे सर वो चलिए manner का मतलब सर manner का मतलब तरीका मैंने फिर हिंदी थोड़ी ना पूछा है significant का मतलब आपने सही बताया हिंदी मीनिंग देखिन इसको मैं कैसे इसमें लिखा गया significant मतलब होता है महतवपून महतवपून और इसका मतलब तरीका तरीका ठीक है कैसे मुझे एक अपने छोटे बच्पन की मैं बात आपसे करूँ तो जब मैं six, seven, eight standard में पढ़ा करता था तो गर्मी की छुट्टियों का इंतिजार किया करता था और जब गर्मी की छुट्टी होती थी तो बस सबसे ज्य जाये, homework ना मिल जाये, teacher फिर, लेकिन teacher छुट्टी पढ़ने से एक निर पहले list, हाँ जी बच्चो, board पे लिखो homework, बस वही डर रहता था और वो डर मेरा दूरी नहीं होता था, वो teacher से मैं मना भी करता था, वो दे दे देते थे homework, तो in the significant manner, जब teacher homework देते थे, तो उस time पे writing चाहिए मने जाता था, शुलेक दिया जाता था, अब writing, writing में क्या दिया जाता था, writing के अंदर आते थे, 10 page writing लिखे हो, 15 page writing लिखे हो, 20 page writing लिखे हो, 60 दिन की छुट्टी है तो 60 page writing लिखो, इससे बड़ा परेशान रहता था, मैंने भी गुस्से मां के क्या करा, मैंने writing दिया मैंने बोला आज इन्हों ने राइटिंग दिया कुछ मेरा पेज ऐसे था मैंने का 30 पेज दिया मैं 40 करके दिखाऊंगा अपनी मैडम को 40 करके दिखाऊंगा मैडम को मैं उसने राइटिंग दिया लिखना क्या था राम खाना खाता है मैंने लिखा राम खाना खाता है एक पेज भर गया लोजी दूसरे पेज पर भी राइटिंग मैंने बोला मैडम और राइटिंग पर राइटिंग दो लिखने के लिए मैं बताता हूँ कैसे करते हैं जल्दी जल्दी काम पूरा मैंने लिखा मोहन घर जाता है मोहन घर जाता है ये लोजी पेज भर गया मैडम दो पेज होगी राइटिंग और मैं मैडम के पास लेके गया मैडम इसे चेक करो मैडम ने देखा इसको और लिखा कि राम खाना खाता है मोहन घर जाता है मैडम बोला बस मैडम यही तो लिखा आपको समझ आ रहा है मैडम ने रेजिस्टर उठाया और बाहर फैक दिया मैंने बोला मैडम क्या गलती हो गई यह तो बताओ अब आप से पूछना चाहूँँगा क्या मेरी कोई गलती है हाँ सर आपकी गलती है बताओ ना मेरी क्या गलती है मेरी गलती यही है कि आपने ऐसे नहीं लिखना चाहिए था आपको लिखना चाहिए था इस तरीके से राम खाना खाता है इस तरीके से लिखना चाहिए था आपने क्या यह फैला रखा है क्या यह कोई तरीका है लिखने का क्या ये कोई manner है लिखने का बस यही बात मेरे समझ में आया यहीं से word आया सेम ऐसे accounting accounting बोला जाता है भच्चे आपका लिखने के लिए accounting कैसे किया जाना आपका इस तरीक इस accounting होता है आगे हम देखेंगे ये line होता है बोला जाता है इधर line लिखो इधर line, बिल्कुल सीधे-सीधे line खीचना है, अभी scale से तो मैं खीचने रहे, थोड़ा टेडि मेडि हो सकती है, उसके चिंदा मत करो, थोड़ा इधर-उधर हो सकता है, तो इसको मैंने खीचा line, ये लो जी सीधी line हो गई, ये line खीचना है, ठीक है जी, ऐसे line खीचना है, और इसके बाद इधर particular लिखना है, particular, इधर amount लिखना है, इधर particular लिखना है, इधर amount, अगर payment है तो मैं cash के बारे में लिखूँगा, यहाँ पर cash account लिखूँगा, इस तरीके से कुछ accounting, ये तरीका है करने का, मैंने बोला बस यही तरीका है, एक काम करता हूँ मैं, बड़ा ही आ मैंने design क्या बढ़िया बनाया, हाँ sir, बहुत बढ़िया design, अरे इसमें क्या लिखेंगे, ये design painting थोड़ी मिला है, आप accounting करने जा रहो, painting थोड़ी ना कर रहे हो आप, तो in the significant manner, समझते है, manner का मतलब, क्या आप बताएंगे, क्या ये मेरा काम करने का manner है, नहीं sir, ये manner नहीं सर, manner ain't, क्या ये काम करने का manner है, हाँ ji, manner है, manner का मतलब क्या बता है, तरीका, significant मतलब, महतपून, महतपून मतलब, जो specific rule है, उसी rule के accounting आपको accounting करनी है, अगर आप अपने हिसाफ से चलाऊगे, आप line को इधर-अधर करोगे, तो वो accounting करने का आपका कोई फाइदा नहीं है, चलिए दुबारा देखते हैं, accounting is an art of recording, समझ में ही बात, accounting एक लिखने की कला है, क्यों अभी समझाया था, classifying and summarizing, लाला जी चुन-चुन के लिख रहे थे, in the significant manner, एक महतवपून तरीके से लिखा जाएगा, क्या यहां तक समझ में आया, हाँ सर, समझ में आ गया, चलिए, इस terms of money, money, हम commerce की अगर बात करें, तो commerce के अंदर आपकी बात करूं मैं, तो commerce का मतलब होता है, आपका business, commerce का मतलब normally होता है, business, तो in the terms of money की बात करते हैं, तो बोला गया accounts के अंदर, के भाई, accounting को आप लिखना, एक कला है, आपकी मानते हैं, लेकिन पता है, कब कला कहेंगे, और ये दोनों के साथ साथ आपको ध्यान रखना है, significant manner भी होना चीए, अब मान लो, मुझे अपना business का मुनाफ़ा या loss निकालना है, आपकी दुकान है, आपको business का loss profit निकालना है, आपने पूरे दिन में sales किया, sales किया, sales किया अपने 1000 रुपए का, और आपका खर्चा जो ह expense जो है, वो है 800 रुपए, अब आप बिमार पड़े, बिमार बिमार पड़े आप, ये लो बिमार लिख दिया, अब ही अटातें से, बिमार, दंगे हो गए आपके वहाँ पर, rights हो गए, हरताल हो गई, strike हो गई, हरताल, strike, ये लिख दिया मैंने, अब बताओ, आपका कितना profit कितना loss है, आप कहोगे sir, आपका, जो 1000 का खर्चा, 800 का नुकसान, इसका मतलब 200 रुपए का आपका मुनाफ़ा है, ऐसे नहीं, ये भी तो है हमारा, ये बिमार है, ये strike है, इन सब को तो आपने देखा ही नहीं, तो बोला गया, कि accounting में इनकी जगह नहीं है, आप बिमार पैसे वाले चीज़ों को तो देख के आप कुछ calculation कर सकते हो, बिना पैसे वाले चीज़ को calculation नहीं किया जा सकता, हाँ, पैसे वाले एक से मतलब है, कि आपका या तो पैसे वाला हो, या पैसे के terms में बदला जा सकता है, क्या आपके बिमार को पैसे के terms में बदला जा सकता है नहीं बदला जा सकता तो कहा गया कि accounting लिखने की कला है लेकिन ध्यान रहे पहले classifying करो फिर summarize करो और ये भी ध्यान रखना एक significant manner में लिखना और सिर्फ पैसे वाले transaction को लिखना बिना पैसे वाले को लिखोगे तो बहुत खतरनाक है वो वो accounting मानी नहीं जाएगी अगर मैं यहाँ पर बोलू सर बिमार 10 रुपे का हुआ और strike 20 रुपे का हुआ आपका profit तो 170 है गलत जवाब आपका जवाब होना चाहिए सर 200 रुपे का ये तो non monetary item है non money item है non cash item है तो इसको नहीं लिखा जाएगा books of account में चलिए उधार की बात आप पूछरें उधार उधार बिलकुल लिखा जाएगा कभी ने कभी तो money में convert होगा लेकिन क्या बिमारी आपकी money में convert होगी नहीं होगी हाँ जी चलिए समझ में आगया सर आगे देखते हैं transaction transaction and event आप बताईए transaction and event transaction का मतलब transaction का मतलब सर लिखना लिखना event का मतलब काम होना event का मतलब वो event नहीं जो party वगरा organize करते हैं transaction मतलब लिखना और event का मतलब काम होना चलिए इसको समझते हैं माल देजिए एक है हमारा accountant accountant का पता है न क्या काम होता है ये accountant जी accountant G ठीक है और इसका मालिक मालिक है ये honor honor ये थोड़ा सोचता है चमचा किसम का है चमचा समझते हो जो buttering का काम करता है यानि ये मालिक को बहुत दोलता है ताकि इसकी salary बढ़़ा है इस तरीके से काम करता है हुआ यू इसके दुकान इसकी दुकान पर एक ग्रहाक आता है एक ग्रहाक जैसे ही इसकी दुकान पर आया ये इसकी दुकान है बिटे इसकी दुकान पर ग्रहाक है ये दरवाजे भी बना दिये ये लोग छट भी बना दिये ठीक है ग्रहाक आया गरहाग ने पूछा, इसकी कपड़े की दुकाने, गरहाग ने पूछा, ओ भाईया, ओनर, लाला जी जीन्स कितने का दिया, इसने बोला भाईया, जीन्स है 500 रुपए का, इसने बोला ठीक ठीक लगा लो, इसने बोला सुभे का टाइम है, चलो 480 रुपए दे देना, इसने customer क्या बोलता है इसको नहीं जी मैं तो 200 रुपए दूँगा लाला जी ने हाथ जोड़े और बोले नहीं चाहिए मुझे आप जा सकते हो लेना है ना तुमारी ना मेरी 400 रुपए में दे दूँगा लेना है तो लो नहीं तो मत लो इसने बोला जी नहीं लुँगा यह चला ग पर सनाया यह आगया दूसरा customer ठीक है यह एकदम लाल customer ठीक है लाल customer गुस्से से लाल ने एकदम healthy customer है यह कश्मीर से apple खा के आया है customer यह customer क्या बोलता है भाईया यह shirt कितने का दिया दुकानदार ने बोला लाल customer आज देखो तुमें मैं कैसे बताता हूं यह shirt है सिर्फ और स सही सही लगा लो इसने बोला चलो आपके लिए 940 ती है customer बोलता नहीं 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 customer जाने लगा दुकानदार सोच रहा है यार इसको तो जादर रेट बता दिया बोला सुनो तो सही कितने का दोगे customer ने बोला जी मैं इसके तो 1500 रुपे दूंगा बताओ दीते हो तो बोलो दुकान दर गुस्से में आ गया बोला भाई 500 रुपे तो नहीं मिलेगा आपको लेना है या नहीं लेना या फिर टाइम पास करने है बोला लेने आयों 500 रुपे लो और 260 मैं तो लेने आयों आप देने वाले बनो हम तो मैं तो लेने वाला बन रहा हूँ बोला देखो पड़ेगा 800 रुपे के लेने हैं तो लो नहीं तो मतलो अकाउंटेंट फिर से सेल्स लिखता है कितने का 800 रुपे का इसके बाद अगें एक और कस्टमर आया इस कस्टमर ने बोला भाईया ये टी-शर्ट कितने की है टी-शर्ट पूछा इसने सौखीन कस्टमर है ये टी- इस दोषो रुपे का है इसने फटा-फट 200 रुपे दिये दोसों का नोट और फटा-फट ले गया बोला चलो भी टी-शर्ट दे दो टीशर्ट ले लिया 200 रुपे का दुकानतार का बह। एप्सेट एपसेट है थोड़ए ये एपसेट कैसे होगा होगा आज किरहांक नही कितने हो गए बताईए 400, 800, 200, 1400 रुपीज की आपने दुकानदारी करी ओनर ने बोला 1400, ओनर ने हिसाम लगा है पहला कस्टुमर चला गया, दूसरा कस्टुमर चला गया एक ही को तो बेचा 200 रुपए इसने बोला ओ अकाउंटेंट इदार आ कितने का समान बेचा, इसने बोला सर आपने 1400 का समान बेचा है बोला अकाउंटेंट तू चले जा आज से तेरी नौकरी खतम हो गई जा अब तेरी नौकरी कहीं और ढून, मैंने देख लिया तिर को कितने अकाउंटिंग आता है इसकी नौकरी चली गई आप बताईए कि ठीक गई इसकी नौकरी कि इसको नौकरी से निकाला गया बिल्कुल ठीक है हाँ सर बिल्कुल ठीक है इसको 200 रुपे लिखना चाहिए था सेज तो 200 रुपे का हुआ है लेकिन ये 1400 क्यों लिख रहा है लेखिन जब event हो जाए, तब ही लिखो, अगर event नहीं हुआ, यानि काम complete नहीं हुआ, और आप लिख के बैठ जाते हो, तो क्या वो accounting है, नहीं, बिल्कुल accounting नहीं मानी जाएगी, चलिए, फिर से देखते हैं, कहता है, accounting is a art of recording, लिखने की कला, कैसे लिखोगे भाई, पहले classifying क करना, फिर summarizing करना, फिर लिखना आपने, कैसे, in the significant manner, और कौन सा item को, दंगे फसाद को लिख ले, नहीं, in the terms of money only, और कब लिखोगे आप ये बताइए, जब काम complete हो जाएगा, तभी लिखना है, यानि transaction and event, चलिए, आगे देखते हैं, transaction and event का बात, at least, part of financial character, financial character, at least part of financial character, ये क्या है सर, देखो, at least का hindi meaning बताइए, at least का hindi meaning होता है, कम से कम, financial मतलब यहाँ पैसा, character मतलब के रूप में, तो आपको जरूरी नहीं है, कि सारी चीजे monetary terms में मिले, कुछ ऐसे भी काम हो जगते हैं, जो कि non-monetary terms में मिले, non-monetary terms का मतलब, कि आपका पैसे में तो नहीं मिला, लेकिन वो financial nature का है, आपको मैं ब्याज दूँगा, दिया तो नहीं, क्या financial nature का है, बिलकुल, उसे लिख लो, कि कल मैं आपको ब्याज दूँगा, मैंने लिख लिया इसको, आप से मुझे 5000 लेने हैं, क्या पैसे मिल गए, नहीं मिले, in future में कभी न कभी तो मिलेंगे, तो मैं लिख लूँगा, मुझे पैसे मिल जाएंगे, तो पैसा आए चाहे ना आए, पैसा चाहे थोड़ा सा advance है, आपने 10,000 का समान लिया, 2000 रुपे मुझे दे दिया, थोड़ा सा advance है, उन चीजों को भी लिखना है आपने, ऐसा नहीं कि cash में ही होगा, आपको mother dairy नहीं बनना, कि cash में होगा तब ही समान दिया जाएगा, आपको तो दुकानदार अच्छा दुकानदार बनना है, तो उसे साबसे आप समान लोगे, तो at least part of the financial character, हाँ सर, यहां तक समझ में आया, इसके बाद, interpreting result thereof, interpreting result thereof, interpreting, चलिए, अब मैं यहाँ पर आता हूँ, मैं यहीं underline कर देता हूँ, interpreting result thereof, मैं सारा काम करता हूँ, आपके सामने मैंने accounting करा, और मैं सब कुछ करूँगा, आज मेरे पास कला भी आ गई, बताइए, मेरे पास कला है, कि नहीं है, हाँ सर, आपके पास तो बहुत अच्छी कला है, चलिए, ठीक है, इसके बाद, क्या म के पास manner भी है, क्लासिफाइंग, बिल्कुल निकाला, और क्लासिफाइंग कर लिया मैंने, और क्लासिफाइंग करने के बाद, और मैंने Chinese language में लिख दिया इसको, और आप Indian हो, आपको समझ आ रहा है, कितने किलो आटा, कितने किलो चाबल, क्या समझ आ रहा है, सर नहीं आ अब मैंने देखो, सारे rule लगाए, मैंने पास कलाबीती, सीधी सीधी line है, क्लासिफाइंग अन समराइज भी है, ट्रांजेक्शन और इवेंट, वही काम लिखा जो की हुआ है, और in the significant manner वाले भी हमने लिखे है, और इसके बाद क्या है, और in the cash, terms of cash, सारी चीज़े मैंने लेकिन फिर भी समझ नहीं आ रहा, अब बोलो मेरा accounting कैसा है, क्या accounting आपको समझी नहीं आ है, तो बताओ क्या करे, सर आपका तो सब समझाना बेकार हो गया आज, किसी काम का नहीं रहा, इसके करने के बाद तो हिम्मत हार गया, नहीं बेटे, हिम्मत नहीं हार ना बच्चे आपको, आप देखिए, अब definition की तरफ चलते हैं, बोला गया, accounting is a art of recording, accounting एक लिखने की कला है, कैसे लिखोगे, पहले classifying करोगे, फिर summarize करोगे, transaction और event, sorry, पहले classifying, फिर summarize, और in the significant manner, तो पहले classify करो और summarize करो, और कैसे करना है, significant manner में, और कौन सा item होने चीए, only in the terms of money, और कब लिखोगे, जब हमारा event हो जाएगा, और financial character का हुआ, तो लिख लेंगे, और उसके बाद interpreting result दे रहा हूँ, अब देखिए, अब देखिए आप, मैंने ये time, अब देखना है, ये सब कुछ सही लिखा है, पहले मैंने जूट बोला था, accounting is the art of recording, समझ में आया है, art of recording, significant manner, समझ में आ रहा है, तो मैं इसको अगर detail पढ़ा हूँ, accounting is the art of recording, classifying, summarizing in the significant manner, and in the terms of money, और पैसे वाली चीज, transaction and event, जो काम हो चुका हो, which are part of at least financial character, जो की पैसे character का है, उस सब को करने के बाद, अगर सामने वाले वेक्ति को समझा दिया, interpreting समझना, तो आपका result क्या हो गया, अगर आपने सारा result समझा दिया, interpreting का मतलब होता है, समझना, समझना, समझा दिया, तो आपकी accounting क्या हो गई, सफल, यह मैं नहीं बता रहा बच्चे, यह जो है, हमारा जो सबसे popular definition है, accounts की, इसी म से हम बहुत सारी चीज़े सिखेंगे, तो जो हमारा American Institute Chartered Public Accountant है, उन्होंने यह definition लिखा है, वहाँ इसको हम short form में बोलते हैं, वैसे तो CPA का course भी होता है, ठीक है, जिसे हम बोलेंगे CPA को क्या बोलेंगे, आपका Certified Public Accountant, जो America का है यह, और यह American Institute, उन्होंने यह theory लिखे थी, उसी theory को देखा, चलिए अब मेरे साथ बोलें, accounts की definition, accounting is the art of recording, classifying, summarizing in the terms of money only, and in the terms of money only, transaction and event at least part of financial character and interpreting result thereof, क्या समझ में है, नहीं कुछ समझ में है, अब देखिये, हाँ सर समझ में आ गया, बस इसको हटा दीजिए, पूरी तरीके से हम इसको समझ चुके है, बताइए बच् कोई doubt, कोई दिक कर, ठीक है, तो हमने अभी definition complete किया, definition में फिर से देखिये क्या है, accounting is the art of recording, बच्चे ये इतना detail में क्यों कर रहा हमने, सर इतना detail में क्यों कर रहा है, हमारे तो थोड़ा सा हैगा, इसी में से हम definition बनाएंगे, इसी में से हम advantage बनाएंगे, इसी में से disadvantage बहुत सारी meaning इसमें से निकालने वाले हैं, इसको अगर हम समझेंगे, तो एक number का question complete हो जाएगा, तो ये पूरा पार्ट समझ लिया, आप अच्छे से इसको note करिए, और एकदम सुन्दर सुन्दर writing में देख के मज़ा आ जाए, और अपने notebook बना रखा होगा, बिल्कुल अ और आपको note करना चाहिए, तो आप note करिए, चलिए बच्चे, फटा-फट से note करिए, फिर अगले concert पर चलते हैं, ठीक है? करिए, बिल्फ तो तो आपको झाल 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 झाल